नमस्ते भाई बहनों, आप सबको मेरा कोटि कोटि प्रणाम। आज मैं आपको सुना रही हूँ Safala ekadashi vrat katha और महात्म्य। जरूर सुने, लाइक करें, subscribe करें। बोलो श्री कृष्ण भगवान की जय हो, बोलो लक्ष्मी नारायण भगवान की जय हो, हर हर महादेव की जय हो। हरिओम हरिओम। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय का मंत्र एकादशी के व्रत के दिन जरूर करें और न किसी से बुरा कहें, न किसी की चुगली करें, न किसी से लड़ाई करें। उस दिन सिर्फ भगवान का ही जप करना चाहिए। मन ही मन करें, चाहे एकांत में बैठ के करें, पर जरूर करें। बोलो श्री कृष्ण भगवान की जय हो। यह व्रत पौष कृष्ण पक्ष एकादशी को किया जाता है। इस दिन भगवान अच्युत की पूजा का विशेष विधान है। अच्युत की अच्युत की पूजा विशेष का विधान है। इस व्रत को धारण करने वाले को चाहिए कि प्रातः स्नान करके भगवान की आरती करें, उन्हें भोग लगाएं। ब्राह्मणों तथा गरीबों को भोजन अथवा दान देना चाहिए। रात्रि में जागरण करते हुए कीर्तन और पाठ करना चाहिए, अत्यंत फलदायी होता है। इस व्रत को करने से समस्त कार्यों में सफलता मिलती है। और कथा इस प्रकार है। चंपावती नगरी में एक महिष्मान नाम का राजा राज्य करता था। उसका बड़ा बेटा लुम्पक दुराचारी कुकर्मों से संपूर्ण था। पिता ने उसे अपने राज्य से निकाल दिया था। वन में एक पीपल का वृक्ष था जो भगवान को भी बहुत प्रिय था। सब देवताओं की क्रीड़ा स्थली भी वहीं थी। ऐसे पतित पावन वृक्ष के सहारे लुम्पक भी रहने लगा, परंतु फिर भी उसकी चाल टेढ़ी ही रही। वह पिता के राज्य में चोरी करने चला जाता था। एक दिन पौष पौष मास के कृष्ण पक्ष की दसवीं की रात्रि को उसने लूट मार व अत्याचार किया तो सिपाही ने उसके वस्त्र उतारकर उसे वन को भेज दिया। वो बेचारा पीपल की शरण में आ गया। इधर हेमगिरी पर्वत की पवन भी आ पहुंची। वस्त्र उतारकर उसे वन को भेज दिया। वो बेचारा पीपल की शरण में आ गया। इधर हेमगिरी पर्वत की पवन भी आ पहुंची। लुम्पक पापी के सभी अंगों में गठिया रोग ने प्रवेश कर प्रवेश किया। हाथ पांव अकड़ गए। अतः सूर्योदय होने के बाद कुछ दर्द कम हुआ। पेट का गम लगा पे, पेट का गम लगा। जीवों को मारने में आज असमर्थ था और न वृक्ष पर चढ़ने की शक्ति थी। नीचे गिरे हुए फल बीन लाया और पीपल की जड़ में रख कर कहने लगा, हे प्रभु, इन फलों का आप ही में आप ही भोग लगाइए। मैं अब भूख हड़ताल करके शरीर भूख हड़ताल करके शरीर को छोड़ दूँगा। मेरे इष्ट, मेरे इस कष्ट भरे जीवन से तो मौत ही अच्छी है। ऐसा कहकर प्रभु के ध्यान में मग्न हो गया। रात भर नींद न आई, भजन कीर्तन प्रार्थना करता रहा, परंतु प्रभु ने उन फलों का भोग न लगाया। प्रातःकाल हुआ तो एक दिव्य अश्व आकाश से उतरकर उसके सामने प्रकट हुआ और आकाशवाणी द्वारा नारायण कह, नारायण नारायण कहने लगे, तुमने अनजाने में Safala ekadashi का व्रत धारण किया, उससे, उसके प्रभाव से तेरे उसके प्रभाव से तेरे समस्त पाप नष्ट हो गए हैं। अग्नि को जान के, अग्नि को जान के या अनजाने हाथ लगने से हाथ जल जाता है। अग्नि में जाने या अनजाने से अग्नि में हाथ लग जाने से हाथ जल जाता है। वैसे ही एकादशी भूल कर रखने से भी अपना प्रभाव दिखाती है। अगर एकादशी का व्रत आप भूल भूल के भी रखते हो और रात को जागरण करते हो तो वो अपना प्रभाव दिखाती है। अब तुम इस घोड़े पर सवार होकर पिता के पास जाओ और राज राज मिल जाएगा। Safala ekadashi सर्व का सर्व कार्य को सफल करने वाली है। प्रभु की आज्ञा से लुम्पक पिता के पास आया। पिता उसे राजगद्दी पर बिठाकर स्वयं तप करने चले गए और लुम्पक एकादशी व्रत विधि सहित करने लगा। Safala ekadashi के महात्म्य को सुनने से अश्वमेध का यज्ञ प्राप्त, यज्ञ का फल मिलता है। बोलो श्री कृष्ण भगवान की जय हो, बोलो लक्ष्मी नारायण भगवान की जय हो, हर हर महादेव की जय हो। हरि ओम हरि ओम। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। हर हर महादेव।